नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का नेशनल एडिशन है, राष्ट्रीय संस्करण है, तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलती हैं। आप सभी से गुजारिश है कि अपना नोटिफिकेशन ऑन कर लें। कभी-कभी क्या होता है कि क्लास लेट हो जाती है तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाया करेगा जब भी क्लास अपलोड हुआ करेगी, ठीक है। चार वेद चार ओर अयोध्या के चार पथ। आप सभी जानते हैं कि भव्य राम मंदिर बनके तैयार हो रहा है कहाँ? अयोध्या में। और अयोध्या कहाँ देखने को मिलेगा? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश कहाँ देखने को मिले, मिलेगा? भारत में। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आठ राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं आपकी उत्तर प्रदेश में। रामनगरी आ रहे हैं, लोगों को दिखा रहे हैं अर्थ, धर्म और काम और मोक्ष की राय। धर्म पथ, रामपथ, भक्ति पथ और जन्मभूमि पथ पर अद्भुत अनुभूति देखने को मिल रही है। और ईश्वरता में प्रवे-, प्रवेश का प्रतीक हनुमत निवास के महंत आचार्य मिथिलेश नंदिनी शरण इन चार पथों के संदर्भ में कहते हैं कि चतुष्टय विज्ञान के अनुसार इन्हें चार वेद चार युग की ही नहीं, चार पुरुषार्थ, चार आश्रमों या, या फिर चार अवस्थाओं के रूप में भी देख सकते हैं। आज के संदर्भ में यदि पुरुषार्थ चतुष्ट के धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के लिए लें तो धर्म पथ वह है जो हाईवे से अयोध्या में आपका प्रवेश करा रहा है। यह ईश्वरता में प्रवेश का प्रतीक है। रामपथ आपको अयोध्या में प्रवेश कराता है। राम के जीवन की तरह ही यह सबसे सुदीर्घ पथ है और अयोध्या नौ द्वार पर एक, एक पुरी का नाम है और इस शरीर का भी और इसमें भी आठ चक्र और नौ दरवाजे देखने को मिलेंगे। देखिए, अब छोड़िए आप लोग सब बातें। आप देखिए भगवान श्री राम से और मुझे लगता है कृष्ण भगवान से बहुत कुछ सीखा जा सकता है। और हमारा आपका संघर्ष कुछ भी नहीं है। इनके अगर संघर्ष देखना है ना असली, और असली सफलता देखनी है संघर्ष के बाद, तो राम भगवान के जन्म को देख लीजिए, उनके जीवन को देख लीजिए, कृष्ण भगवान के जीवन को देख लीजिए। इसीलिए कहता हूं कि रामायण और महाभारत जरूर पढ़ा करिएगा और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। भाजपा ने कांग्रेस को हिंदू धर्म और संस्कृति का विरोधी बताया। आपने देखा होगा कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में आमंत्रण मिला था ना, तो कांग्रेस ने ठुकरा दिया, तो उसी को लेकर बातें हो रही है। कांग्रेस ने कहा कि ये बीजेपी वालों, आरएसएस वालों का कार्यक्रम है, मंदिर का पूर्ण काम नहीं हुआ है, इसलिए हम नहीं जाएंगे, ठीक है। चीन सीमा पर यथास्थिति बहाल होने तक नहीं घटेगा सैन्य बल। पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर हालात स्थिर लेकिन संवेदनशील। जनरल मनोज पांडे ने कहा कि सेना हाई ऑपरेशनल मोड में ही बनी रहेगी और अप्रैल 2020 की स्थिति लौटने के पहले लक्ष्य के बाद ही सैनिकों को हटाने पर होगा विचार। भूटान चीन चीना चीन सीमा वार्ता पर भी सेना की नजर, म्यांमार सीमा पर भी चौकसी बढ़ाई गई है।
तो ये आप देख लीजिए, हमारे पड़ोसी हैं पाकिस्तान देख लीजिए, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख की सीमा लगती है। अफगानिस्तान से लद्दाख की सीमा लगती है केवल। वहीं चाइना से देखें तो लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश से की सीमा लगती है पांच राज्यों की। नेपाल से आप देखेंगे तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, पांच राज्यों की सीमा लगती है। यह भूटान देखने को मिलेगा, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है, चार देशों की सीमा, चार राज्यों की सीमा लगती है। बांग्लादेश से आप देखिए पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की सीमा लगती है, पांच राज्यों की। और म्यांमार से मिजोरम और मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है। इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखा करिएगा। ये संसद का बजट सत्र आप देखेंगे इकतीस जनवरी से होगा। बजट आप देखते हैं कि आप भी तो अपना बजट बना के रखते हैं ना, तो उसी तरह से आप देखते हैं कि हमारी सरकारों का भी बजट रहता है। बजट की बात, क्या बजट का उल्लेख संविधान में किया गया है? अगर किया गया है तो किस अनुच्छेद के तहत किया गया और किस संदर्भ में किया गया, ये आप लोग बताइएगा। कापा उत्तर भारत, राजस्थान में शून्य से नीचे तापमान, माउंट आबू में माइनस तीन और सीकर में जीरो दशमलव पांच रहा गुरुवार को तापमान, मौसम विभाग बता रहा है। स्वच्छता के सातवें शिखर पर पहुंचा इंदौर और सूरत भी अव्वल। इस स्वच्छता सर्वेक्षण में महाराष्ट्र राज्यों में शीर्ष पर रहा। वाराणसी व प्रयागराज ने गंगा तटीय शहरों में बाजी मारी है। और देख लीजिए स्वच्छता में सबसे आगे शहर एक लाख से अधिक आबादी वाले इंदौर, फिर सूरत, नवी मुंबई, विशाखापत्तनम, भोपाल, विजयवाड़ा, एनडीएमसी, तिरुपति, ग्रेटर नोएडा, माफ करिए ग्रेटर हैदराबाद और पुणे। ये आप सभी को बता दूं कि देखिए इंदौर कई बार से टॉप पर बना हुआ है, ये आप लोग याद रखिएगा। स्वच्छ, सबसे स्वच्छ गंगा टाउन में वाराणसी और प्रयागराज और बिजनौर, हरिद्वार, कन्नौज आपको देखने को मिलेगा। चलिए ये भी याद रखिएगा। ये राष्ट्रीय राजधानी से जुड़ी खबरें हैं। ये आप देखिए स्वच्छ रैंकिंग में एनडीएमसी को सातवां और एमसीडी को नब्बेवां स्थान मिला है। राष्ट्रीय राजधानी के बड़े निकाय एमसीडी के स्वच्छता की स्थिति में नहीं हो रहा है सुधार। निगम में काम कागजी कार्रवाई कर और रैंकिंग सुधारने की कोशिश, जमीनी स्तर पर प्रयास नहीं हो रहे हैं। चलिए उसी में बातें हो रही हैं। ये आप देखिए अहम टिप्पणी, वंश की चिंता में बहुओं को परेशान करने वाले ससुरालियों को शिक्षित करने की आवश्यकता है। पिता के गुणसूत्र तय करते हैं कि बच्चे का लिंग क्या है, हाईकोर्ट कह रहा है। एक बात आप लोग जानते होंगे, आपने देखा होगा कि किसी की लड़कियां लड़कियां हो रही हैं ना, तो वो आप देखते हैं कि पत्नी महिला को जिम्मेदार ठहराने लगता है। लेकिन सभी जानते हैं, अगर आपने साइंस पढ़ी होगी, कि बेटा हो रहा है बेटी हो रही है, इसमें तय किसका किसका आप देखते हैं कि गुणसूत्र तय करता है पिता का, लेकिन पिता को जिम्मेदार नहीं ठहराया जाता। वैसे तो कहिए कि ठीक है, उसमें किसी की जिम्मेदारी नहीं ठहराना चाहिए। अगर महिला को जिम्मेदार ठहराए रहे हैं तो फिर पुरुष जिम्मेदार है, ना कि महिला, ये हाईकोर्ट कह रहा है।
पीएम मोदी आज करेंगे भारत के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन। अटल सेतु एक नज़र में आप देखिए, ये सत्रह हजार आठ सौ तैंतालीस करोड़ रुपए की लागत है। इसकी लंबाई आप देखिए बाईस किलोमीटर समुद्र के ऊपर सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर, जमीन में आप देखिए पाँच दशमलव पाँच किलोमीटर, लेन सिक्स प्लस टू आपातकालीन ट्रैफिक हर दिन आप देखेंगे सत्तर हजार वाहन गुजरेंगे। दो सौ पचास रुपये के टोल टैक्स के साथ दो घंटे का सफर केवल पंद्रह मिनट में होने की बात हो रही है। राजनाथ सिंह ब्रिटिश पीएम ऋषि सुनक से रक्षा सहयोग बढ़ाने पर गहन चर्चा वार्ता हुई है। गर्मजोशी से भरी मुलाकात में सुनक ने से मिलकर काम करने पर जताई सहमति। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अफजल अंसारी की लोकसभा सदस्यता बहाल हुई है। अभी आप देखते हैं कि दो साल से या दो साल या दो साल से ज़्यादा की किसी की सजा होती है ना तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाती है। लेकिन आप देखते हैं कि इनकी अफजल अंसारी को हुई थी ना तो सुप्रीम कोर्ट ने आप देखते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट में गए हुए थे तो उन्होंने इन्हें राहत दे दी है। दवा निर्यात को सुगम बनाने पर अमेरिका से बात करेगा भारत। अमेरिका का व्यापार मंत्री बारह और चौदह बारह से चौदह जनवरी को भारत दौरे पर US India trade policy forum की बैठक। मछली पकड़ने के दौरान कछुआ के फंसने से अमेरिका नहीं खरीदता है भारतीय मछली, इस पर भी होगी बात इसमें। देखते हैं क्या होता है। हिंदी में मिलने मिलेंगे वैश्विक विश्वविद्यालयों के कोर्स, अनुवाद उपलब्ध कराएगी कोर्सरा। इसी भारतीय संस्थाओं के 40 से अधिक कोर्सों का 18 भाषाओं में होगा अनुवाद। शिक्षा का वैश्विक केंद्र बनने के भारत के लक्ष्य को हासिल करने में मदद मिलेगी। और देखिए हिंदी पर बड़ा जोर दिया जाता है हमारे देश में, लेकिन आप सभी जानते हैं कि अभी भी अधिकतर फैसले जो आते हैं, जो सरकार की तरफ से नोटिफिकेशन आते हैं, वो इंग्लिश में आते हैं। तो सरकार को सबसे पहले और कोर्ट में जो फैसले हो रहे हैं उन्हें तय करना चाहिए कि हिंदी में आप दीजिए, हिंदी को अगर बढ़ावा दे रहे हैं तो। उत्तर प्रदेश को अगले महीने तक पांच और हवाई अड्डे मिलेंगे, सिंधिया कह रहे हैं, केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हैं। एएमयू ने एएमयू ना तो अल्पसंख्यक संस्थान है और ना ही अल्पसंख्यकों द्वारा प्रशासित है। एसजी ने उन्नीस सौ पैंसठ में शिक्षा मंत्री रहे छागला के लोकसभा में भाषण का दिया हवाला। और देखिए अल्पसंख्यक दर्जे से फर्क क्या है, अल्पसंख्यक दर्जे के बिना भी संस्थान राष्ट्रीय महत्व का संस्थान बना हुआ है। लोगों को इससे क्या फर्क पड़ता है कि अल्पसंख्यक संस्थान है या नहीं। एम ए एम यू तो ब्रांड नेम है। शीर्ष अदालत ने इस पर बात पर भी विचार किया कि अगर वह सुप्रीम कोर्ट में ही अजीज बासा मामले में फैसले को गलत करार दे तो 2006 के इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर क्या असर पड़ेगा। अनुच्छेद 30 आप लोग पढ़ते हैं ना, ये आप देखते हैं कि किस संबंध में यही कानूनी स्थिति है। एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक पेश करते हुए उन्नीस सौ पैंसठ में तत्कालीन शिक्षा मंत्री झगला छागला ने लोकसभा में दिए भाषण में कहा था कि अलीगढ़ विश्वविद्यालय ना तो मुस्लिम समुदाय द्वारा प्रशासित है ना ही उनके द्वारा प्रशासित होता है। अनुच्छेद 30 के संबंध में यही कानूनी स्थिति है। और संविधान का अनुच्छेद 30 अल्पसंख्यकों को अपने संस्थान की स्थापना और प्रबंधन का अधिकार देता है ना, तो ये भी याद रखिएगा। इस पर बातें चल रही हैं ना, अभी क्या होता है देखते हैं आगे।
पद से हटाने के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हिमाचल के डीजीपी। एआईपीएस अधिकारी संजय कुंडू ने हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के उस आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरवाजा खटखटाया जिनमें उन्हें हिमाचल प्रदेश के डीजीपी पद से हटा दिया गया था। और हाईकोर्ट ने 9 जनवरी को संजय कुंडू एसपी कांगड़ा शालिनी अग्निहोत्री को झटका देते हुए 26 दिसंबर 2023 को आदेश दिया था। प्रत्येक कोर्स के साथ इंटर्नशिप होगी अनिवार्य। ये सभी विश्वविद्यालय और कॉलेज अब उद्योगों से तालमेल व जरूरतों को ध्यान में रखकर करेंगे काम। उच्च शिक्षण संस्थानों तथा उद्योगों के बीच जुड़ाव बढ़ाने के लिए यूजीसी ने जारी की गाइडलाइन। और देखिए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की बात कर रहा हूं मैं। और अब हमारी शिक्षा, नई शिक्षा नीति आई हुई है तो व्यवस्था सुधर रही है। अगर यूजीसी की स्थापना की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना के बारे में जरूर याद रखिएगा। कब हुई थी? 28 दिसंबर 1956 में हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर के क्षेत्र में निखारे जाएंगे शिक्षक, ये भी सही बात है। और आप देखते हैं कि शुरुआत से बच्चों को जिस तरह से शिक्षा मिलती है आगे उसी तरह से हमारे देश में भी योगदान होता है, ये याद रखना चाहिए। अब आप देखिए, ये आपका राजनीति से जुड़ी खबरें हैं, ये भी आप लोग देखते रहा करिएगा। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप खूब चलते हैं, बातें खूब होती है। आप लोगों को चुनाव आयोग के बारे में एक सामान्य जानकारी नीचे रखना है, लिखना है। डेली हम लोग इस पर बात करते रहते हैं, विस्तार से जानते हैं, हम लोग बात करते हैं, जरूर आप लोग नीचे लिखिएगा। ये आप देखिए, अयोध्या में भव्य राम मंदिर की तैयारी हो रही है तो उसी पर बातें हो रही हैं सब। सौर ऊर्जा से रामनगरी में घटेगा सैंतालीस हजार टन कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन। बदायूं में सिपुर्द ए खाक किए गए पद्म भूषण उस्ताद राशिद खान हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत गायक थे, ये याद रखिएगा। विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल नहीं होंगे पंजाब के एनएचएम कर्मी। सभी सिविल सर्जनों को पत्र जारी कर दिए गए निर्देश। इससे पहले 17 नवंबर 2023 को पत्र जारी कर किया गया था तैनात।
युवा शक्ति के संकल्प से देश में ग्रामोदय का भाव हो रहा है सशक्त। बेहतर शिक्षा संग ग्रामीण बच्चे पा रहे हैं अंतरिक्ष का ज्ञान। युवा प्रधान के विचार से बदली बीहड़ बीहड़ की पंचायत की छवि। मैं आप लोगों से कहता भी हूँ कि अगर आपका सरपंच आपने जैसे नेता चुन रखा है, अपना प्रतिनिधित्व करने के लिए चुन रखा है, अगर वो ईमानदार है तो आप देखिए नब्बे परसेंट तक आपकी समस्याएँ खत्म हो सकती हैं। लेकिन गारंटी ये होनी चाहिए कि वो ईमानदार होना चाहिए, शर्त होनी चाहिए। अब आप देखिए संपादकीय पाठ है, ये आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं। जब आंसर राइटिंग करते हैं, निबंध लिखते हैं आप लोग, तब भी मदद मिलती है यहाँ से, तो जरूर आपको पढ़ना चाहिए। आर्थिक प्रगति में रोड़ा है रेवड़ियाँ। जो रेवड़ी संस्कृति की बात होती है ना, फ्री हमारी सरकार आई तो हम ये फ्री देंगे, हमारी सरकार आई तो हम वो फ्री देंगे, उन्हीं की बात हो रही है। बीते दिनों कुछ विदेशी फंड मैनेजर्स से बात करने का अवसर मिला। वहां लघु एवं मध्यम अवधि की तेज वृद्धि को लेकर भारत की चहु ओर प्रशंसा हुई, तो उन जोखिमों पर भी चर्चा हुई जो संभावित वृद्धि के समक्ष हुए खतरे उत्पन्न कर सकते हैं। इनमें रूस यूक्रेन युद्ध, इजराइल हमास संघर्ष, ताइवान स्टेट में संभावित टकराव और अन्य क्षेत्रों में सीमा संबंधी संबंधी टकराव से उत्पन्न होने वाले भू राजनीतिक जोखिम शीर्ष पर थे। इसके बाद प्रतिस्पर्धी लोक लुभावनवाद चिंता के एक बड़े कारण के रूप में सामने आया है। असल में उदार बाजार, स्वतंत्र उद्यम और लोकतांत्रिक ढांचे वाली पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में विषमता बढ़ने के अंतर्निहित जोखिम विद्यमान होते हैं। हालाँकि ऐसी व्यवस्था में अर्थशास्त्री ट्रिकल डाउन थ्योरी की वकालत करते हैं, जिसमें आर्थिक जिसमें आर्थिक वृद्धि का लाभ ऊपर से नीचे की ओर हस्तांतरित होता है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार वाली लोकतांत्रिक व्यवस्था में नेताओं का पूरा ध्यान किसी भी तरह से सत्ता हासिल करने पर होता है। इसके लिए साम साम दाम दंड भेद जैसी हर संभव तरकीब का सहारा लेते हैं। एक प्रभावशाली लोकतांत्रिक व्यवस्था केवल समतावादी दृष्टिकोण के साथ ही पनपती है और जब भी यह पटरी से उतरती दिखे तो राज्य की शक्ति का उपयोग समता और निष्पक्षता को बहाल करने पर होना चाहिए। जब बढ़ती विषमता से आर्थिक राष्ट्रवाद और भू राजनीतिक तनाव बढ़ता है, तब लोग तुलनात्मक लाभ के सिद्धांत को तिलांजलि दे दी जाती है। भारत राज्यों का एक संघ है और जहां आप देख यहाँ राज्यों की स्वतंत्र विधायिका और राज, एवं राजनीतिक कार्यपालिका है। संविधान में संविधान ने स्पष्ट कर कार्य विभाजन किया हुआ है। इसके तहत संघ सूची के विषयों पर केंद्र ही कानून बना सकता है, राज्य सूची के विषय पर राज्य सरकार विधि बनाती है। तीसरी समवर्ती सूची में केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बनाने की पहल कर सकती हैं। चूंकि भारत एक बहुदलीय लोकतंत्र है तो मतदाताओं के पास विकल्प की विकल्पों की कमी नहीं है। मतदाता अपनी पसंद और प्राथमिकता के आधार पर केंद्र और राज्यों में सरकारें चुनते हैं। इस पहलू ने प्रतिस्पर्धी लोकलुभावनवाद को बढ़ावा दिया है। इसके चलते चुनाव में मुफ्त योजनाओं एवं आकर्षक पेशकशों की बाढ़ आ गई है और जिसने राज्य के वित्तीय संसाधनों पर दबाव बढ़ा बढ़ा दिया है। राज्यों के सरकारी खजाने पर कर्ज के बोझ की स्थिति से व्यापक तस्वीर और बेहतर रूप से सामने आती है। वित्त वर्ष 2022 के संशोधित अनुमानों के अनुसार पंजाब का कर्ज राज्य के घरेलू सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी का तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत रहा है। इसके बाद राजस्थान, बिहार, केरल और बंगाल जैसे राज्य मौजूद थे और जिन पर कर्ज उनकी जीएसडीपी के चौंतीस से उनतालीस प्रतिशत के दायरे में था। F I F R B M समीक्षा से जुड़ी एन के सिंह समिति के अनुशंसा की थी और यह अनुपात 25 प्रतिशत से ऊपर नहीं जाना चाहिए। वास्तविकता यह है कि आधे से अधिक राज्य इस सीमा रेखा को लांघ चुके हैं। दुनिया के दूसरे कोनों पर दृष्टि डालें तो अमेरिका, यूरोपीय संघ भी ऊंचे राजकोषीय घाटे की गिरफ्त में है। वहां बढ़ती विषमता विशेषकर कोविड महामारी के दौरान उठाए गए उपायों के चलते कर्ज का अंबार लगता गया। ऐसे में अनियंत्रित अनियंत्रित घाटा और कर्ज का सैलाव इन संबद्ध अर्थव्यवस्थाओं के लिए भी चिंता का सबब बना हुआ है। इस साल कई देशों में आप देखिए चुनाव भी होने हैं। इस तथ्य को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय वित्त संस्थान ने चेताया है कि भू राजनीतिक तनाव के बीच होने वाले चुनाव में भारत, दक्षिण अफ्रीका और अमेरिका में सरकारी उधारी बड़े पैमाने पर पर बढ़ सकती है और जिससे वित्तीय अनुसंधान अनुशासन बिगड़ सकता है। एक प्रभावी एवं स्पष्ट तंत्र के अभाव में राजकोषीय घाटा और कर्ज भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक बड़ी चुनौती रहे हैं। एक वक्त दिवालिया होने की स्थिति में जा पहुंचे देश को अपना सोना बैंक ऑफ इंग्लैंड के पास गिरवी रख तक रखना पड़ा था। ऐसी ऐसी परिस्थितियों में लोक लुभावनवाद को लेकर अपेक्षित रूप से सतर्क रहना बहुत आवश्यक हो गया है। चूंकि राजनीतिक दल किसी भी सूरत में सत्ता में बने रहना और उसे वापस पाना चाहते हैं तो उसके लिए उन्हें रेवड़ियों का सहारा लेने से भी कोई संकोच नहीं है। इसमें भी प्रतिद्वंदी को मात देने के लिए बड़ी बड़ी घोषणाओं को अंतर्हित अंतर्हीन होड़ चल पड़ी है। इन रेवड़ियों से मतदाताओं को भले ही कुछ तत्कालिक लाभ मिल जाए, लेकिन बड़े दूरगामी नुकसान उठाने पड़ सकते हैं। इससे राजस्व घाटा और कर्ज बढ़ता है तो उसे पूंजीगत निवेश के लिए बहुत सीमित संसाधन बचते हैं, जो आर्थिक गतिविधियों को बढ़ाने के लिए कहीं अधिक आवश्यक होता है। और आप देखिए पूंजीगत निवेश के अभाव से पिछड़ापन हावी रहता है। और आप देखिए छह दशकों तक देश ऐसी ही स्थितियों से जूझता रहा है। ऐसे में रेवड़ियों का लंबा चलने वाला सिलसिला अर्थव्यवस्था की गाड़ी को पटरी से उतार सकता है। इस स्थिति से बचने का यही उपाय है कि राजनीतिक दल अपने स्तर पर संयम का परिचय दें और इन रेवड़ियों के माध्यम से जरूरतमंद लोगों तक वस्तुएं एवं सेवाएं पहुंचाने का विचार तो अच्छा है, लेकिन यह काम राज्यों को अपनी वित्तीय स्थिति के अनुरूप ही करना चाहिए।
और अब यदि बेहिसाब तरीके से चुनावी रेवड़ियां बांटी गई तो अंततः वही परिणाम निकलेगा जैसा दुनिया के दूसरे हिस्सों में देखने को मिला है। और इसके परिणाम स्वरूप मुद्रा की हैसियत कमजोर होती है और जिससे सामाजिक असंतोष बढ़ता है। और भारत में ऐसी स्थितियां बन बनने से दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनने की उसकी आकांक्षा पर तुषारापात हो जाए जाएगा। यह अच्छी बात है कि केंद्र की मौजूदा सरकार इसे लेकर चिंतित है और उसने अपने स्तर पर अभी तक स्थितियों को नियंत्रण में रखा है। हालांकि यदि चुनाव घोषणाओं का सिलसिला ऐसे ही चलता रहा तो आगे की आर्थिक राह फिसलने फिसलन भरी हो सकती है। अपने यहाँ करोड़ों लोगों की आर्थिक बदहाली को देखते हुए हमें सदैव विवेक के साथ काम करना होगा। यदि लोगों की आर्थिक स्थिति में सुधार करना ही लक्ष्य है तो राज्य को उन्हें तत्कालिक मदद के जरिए खुद पर आश्रित करने के बजाय वृद्धि के ऐसे पौधे रोपने पर ध्यान देना ध्यान केंद्रित करना चाहिए जिससे लोगों को निरंतर रूप से फल प्राप्त होते हैं होते रहें। लेखक सेबी और एल आई सी के पूर्व चेयरमैन हैं, इनका नाम है जी एन वाजपेयी। इनके द्वारा यह आर्टिकल लिखा गया है। जनता की नब्ज पकड़ने में माहिर मोदी साहब। परीक्षा पर चर्चा जैसे आयोजन छात्रों पर प्रभाव डालने के साथ ही अभिभावकों भी प्रभावित करते हैं। पिछले कुछ वर्षों तक की तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वर्ष भी परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम का आयोजित करने जा रहे हैं। तो यह आयोजन यही बताता है कि इस चुनाव में पर चुनावी वर्ष में भी छात्रों की बे भी नब्ज पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। और आप देखते हैं कि अगर उन ना आती कला तो भी राजनीति में क्यों होते, इतनी सफलताएं कैसे मिल रही होती। पढ़ सकते हैं ये भी आप लोग। सुखी जीवन का मार्ग। जो व्यक्ति केवल स्वयं के लिए जीता है वह जीवन का वास्तविक आनंद नहीं प्राप्त कर पाता है, क्योंकि वह जीवन भर स्वार्थ सिद्धि में लगा रहता है और कभी आत्मसंतुष्टि प्राप्त नहीं कर पाता है। स्वार्थ को छोड़ दूसरों के लिए जीने वाले व्यक्ति को अपने कार्यों को सिद्ध करने के लिए कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि योग्यता के बल पर उसके कार्य कार्य पूरे होते हैं और वह व्यक्ति जीवन में आत्मसंतुष्टि भी प्राप्त करता है। चलिए देख लिया करिएगा, अच्छा कॉलम लिखा जाता है। स्वच्छता का संदेश। इंदौर ने सातवीं बार देश के सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार अर्जित कर यह रेखांकित कर दिया कि मिनी मुंबई कहे जाने वाले इस शहर के नगर निकाय और आम लोगों ने भी स्वच्छता को अपने अपनी आदत का हिस्सा बना लिया है। वास्तव में स्वच्छता अभियान आम लोगों की भागीदारी के बिना सही तरह चलाया ही नहीं जा सकता। और स्वच्छता के मामले में इंदौर की उपलब्धि यह भी इंगित करती है कि यहाँ के प्रशासकों के साथ आम लोग भी सबसे अच्छे सबसे स्वच्छ शहर के अपने खिताब को बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने स्वच्छता का जो संदेश आत्मसात किया है उसे देश के अन्य क्षेत्रों के लोगों को भी ग्रहण करना चाहिए। सच तो यह है कि सभी शहरों, कस्बों और गांवों को स्वच्छता स्वच्छता के मामले में प्रतिस्पर्धा कायम करनी चाहिए। अभी ऐसी प्रतिस्पर्धा क्यों नहीं दिखाई दे रही है, इसके कारण कारणों की तह तक जाने और उनका निवारण करने की जरूरत है। आखिर स्वच्छता के मामले में जो तौर तरीके इंदौर के नगर निकाय वहां के लोगों ने अपना रखे हैं, वे देश के अन्य अन्य क्षेत्रों के लिए अनुकरणीय क्यों नहीं बन पा रहे हैं। प्रश्न यह भी है कि हमारे महानगर, यहाँ तक कि दिल्ली और मुंबई जैसे महानगर स्वच्छता के मामले में मामले में कोई उदाहरण क्यों नहीं पेश कर पा रहे हैं। यह अफसोस की बात है कि कुछ माह पहले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के समय जो दिल्ली साफ सुथरी दिख रही थी, अब वह पहले जैसी स्थिति में आती जा रही है। नई दिल्ली के एक सीमित एवं विस्तृत क्षेत्र को छोड़ दें तो शेष शेष इलाकों में स्वच्छता की स्थिति संतोषजनक नहीं है। और दिल्ली की तरह अन्य महानगरों में भी स्वच्छता के कुछ टापू से हैं, इसका कोई उचित नहीं है। देश के छोटे बड़े शहरों के, के कुछ खास और विशेष रूप से वीआईपी कहे जाने वाले इलाकों इलाके जो स्वच्छ नजर आते हैं, लेकिन अन्य क्षेत्रों में स्वच्छता अभियान निष्प्रभावी सा दिखे। उचित यह होगा कि केंद्र और राज्य सरकारों के साथ नगर निकाय स्वच्छ भारत अभियान की इस दृष्टि से समीक्षा करें कि उसमें कहाँ क्या कमी है। यह समीक्षा आप देखते हैं कि इसलिए होनी चाहिए क्योंकि प्रधानमंत्री की ओर से लाल किले से स्वच्छ भारत अभियान शुरू करने की घोषणा किए हुए किए हुए लगभग दस वर्ष होते होने वाले हैं। और इससे इनकार नहीं किया नहीं है कि इस अभियान ने एक हद तक असर दिखाया, लेकिन यह भी सही है कि अभी वांछित परिणाम प्राप्त हो, होते नहीं दिख रहे हैं। इसलिए इसके लिए केवल नगर निकायों को ही दोष नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं जन, आम जनता को भी स्वच्छता को लेकर और सजगता दिखाने की आवश्यकता है। औसत भारतीय अपने घर के भीतर बाहर साफ सफाई को लेकर जितना सजग होते हैं उतना ही सार्वजनिक स्थलों की स्वच्छता को लेकर नहीं रहता है। यह ठीक नहीं है क्योंकि स्वच्छ सार्वजनिक स्थल की देश की प्रतिष्ठा बढ़ाने के साथ पर्यटन को भी बल देते हैं और बीमारियों से भी बचाते हैं। वेडिंग डेस्टिनेशन पिछले साल दिसंबर में देहरादून में हुए डेस्टिनेशन उत्तराखंड वैश्विक निवेशक सम्मेलन में प्रधानमंत्री मोदी ने wed in India wed wed in India का मंत्र दिया था। साथ ही संपन्न वर्ग से आग्रह किया था कि वे प्रतिवर्ष अपने परिवार का एक विवाह समारोह नैसर्गिक सुंदरता से परिपूर्ण और आध्यात्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण देवभूमि उत्तराखंड में करें। इसके पीछे प्रधानमंत्री का उद्देश्य यहाँ के धार्मिक एवं पर्यटन स्थलों को विकसित करने के साथ ही स्थानीय स्तर पर स्वरोजगार के अवसर सृजित करना। अब प्रधानमंत्री के संदेश के अनुरूप उत्तराखंड को वेडिंग डेस्टिनेशन के रूप में विकसित करने की दिशा में प्रदेश सरकार ने कसरत शुरू कर दी है। असल में उत्तराखंड की वादियां हमेशा से ही पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र रही हैं और और इसके साथ ही धार्मिक एवं आध्यात्मिक दृष्टि से भी यह महत्वपूर्ण राज्य है। चार धाम समेत अन्य धार्मिक स्थलों में हर साल ही बड़ी संख्या में श्रद्धालु दर्शन के लिए पहुंचते हैं। यही नहीं, त्रियुगी नारायण यहाँ बड़े वेडिंग डेस्टिनेशन के रूप में हाल के वर्षों में उभरा है और त्रियुगी नारायण को भगवान शिव एवं मा, माता पार्वती के विवाह स्थल के रूप में भी जाना जाता है। इसके अलावा विश्व प्रसिद्ध हिम क्रीड़ा केंद्र ओली में भी लोग विवाह समारोह के लिए पहुंचते हैं। न केवल त्रियुगी नारायण एवं ओली बल्कि राज्य भर में धार्मिक एवं नैसर्गिक सुंदरता से परिपूर्ण कई स्थल हैं। ये सभी वेडिंग डेस्टिनेशन के रूप में विकसित होने की क्षमता रखते हैं, लेकिन वहाँ उस हिसाब से सुविधाओं का अभाव है अब जबकि राज्य में वेडिंग डेस्टिनेशन विकसित किया जाएंगे तो सुविधाएं भी विकसित होंगी। निकट भविष्य में बड़ी संख्या में लोग यहाँ आएंगे। आतिथ्य सत्कार की परंपरा का लाभ भी राज्य को मिलेगा। इन सब के बीच यह ध्यान रखना होगा कि धार्मिक स्थलों के आसपास के वेडिंग डेस्टिनेशन में देवभूमि की गरिमा का भी ध्यान रखा जाए। साथ ही पर्यटक स्थलों में भी बेहतर वातावरण तैयार होना चाहिए। पत्थर होती मानवीय संवेदना। एक स्टार्टअप कंपनी की सीईओ ने अपने चार वर्षीय बेटी की हत्या कर दी। हत्या का कारण तलाक प्रक्रिया के दौरान अदालत द्वारा उसके पति को बेटे से मिलने की अनुमति प्रदान किया जाना था और अदालत ने कि इस निर्णय से वह महिला चिढ़ी हुई थी। और यह घटना इसी समाज की है जहां स्वीकारा जाता है कि पूत पूत तो कपूत हो सकता है, किंतु माता कभी कुमाता नहीं हो सकती है। तलाक की प्रक्रिया जिस पति से चल रही थी उससे चिढ़ होना सहज है, मगर उसके चलते अपने ही बेटे की हत्या कर देना संवेदनहीनता के साथ साथ मानसिक असंतुलन का परिचायक है। मामूली सी बात पर अपने ही परिजनों की हत्या जैसा जघन्य अपराध समाज के लिए अब नया नहीं है। लिव इन रिलेशन में रहने, प्रेम विवाह के बाद मनमुटाव होने पर हत्या, प्रेमी के साथ मिलकर पति और बच्चों की हत्या, व्यवसायिक लाभ के लालच में पत्नी का सौदा करना, नशा न करने देने पर माता पिता की हत्या आदि खबरें प्रतिदिन ही नज़रों में के सामने से गुजरती हैं। इस तरह की घटनाएं स्पष्ट रूप से मानवीय संवेदनाओं के मृत होने की ओर इशारा करती हैं। मानवीय संवेदना के चलते ही एक मनुष्य दूसरे से संपर्क रखता है। ऐसा होने के कारण ही मनुष्य अपनी व्यक्तिगत सीमा रेखा से बाहर आकर अपने परिवार के साथ साथ अपने आस पड़ोस और अपने क्षेत्र, समाज आदि के प्रति चिंता का भाव रखता है। संवेदना ही मनुष्य को मनुष्य बनाए रखने में सहायक होती है और संवेदना का लगातार क्षरण हो, होने होते जाने से मनुष्य क्रूरतम से क्रूरतम कदम उठाने से डर नहीं रहा है। मानवीय संवेदनाओं के समाप्त होने के पीछे के कारण मानव ने स्वयं उत्पन्न किए हैं। तेजी से किसी भी रूप में सफलता को प्राप्त कर लेने की तृष्णा ने जैसे सोचने समझने की शक्ति को छीन लिया है। शिक्षित होने के बाद भी समाज से नैतिक शिक्षा का लोप हो चुका है। संयुक्त परिवारों के विघटन के बाद जन्मे एकाकी परिवार ने बच्चों की सामूहिकता समाप्त कर दी है और अब उनका बचपन मशीनों के साथ बीतता है। ऐसे में आप देखिए उसके भीतर संस्कारों का, संवेदनाओं का होना एक कल्पना ही है। देखा जाए तो एक एक व्यक्ति के जीवन में बचपन से लेकर आप देखिए अंतिम अवस्था तक कदम कदम पर प्रतिस्पर्धा का माहौल बना रहा रहता है और प्रतिस्पर्धा के इस तरह के बनावटी माहौल में ऐसा इंसान अपने पराये का, अच्छे बुरे का, संयम आवेश का अंत भुला बैठता है और उसके लिए किसी भी रूप में सिर्फ और सिर्फ व्यक्तिगत विजय ही मायने रखती है। सहानुभूति, संवेदना, दुख, मानवीयता आदि रहित इंसान जब समाज में अपना अस्तित्व बनाया बनाता जा रहा है तो आए दिन इस प्रकार की शर्मनाक, शर्मसार करने वाली घटनाएं घटित होना स्वाभाविक है। चलिए अच्छी बात है। यहाँ भी कॉलम क्या अच्छी बात है। अब आप देख रहे हैं आसपास आप लोगों को दिखते होंगे हैवान जिनके अंदर इंसानियत नहीं है, मानवता नहीं है। क्या कर सकते हैं। ये आप देखिए कॉलम रहते हैं, देख सकते हैं। सकारात्मक दिशा में भारत नेपाल संबंध। विदेश मंत्री एस जयशंकर की दो दिवसीय नेपाल यात्रा सकारात्मक और मजबूत पहले के पहल के साथ संपन्न हुई है। यह यात्रा स्वयं में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि इसलिए भी है क्योंकि पिछले आठ वर्षों में भारत नेपाल रिश्तों के में कई बार उतार चढ़ाव देखने में आए हैं, परंतु पड़ोसी प्रथम की नरेंद्र मोदी सरकार की नीति को आगे बढ़ाते हुए भारत ने जिस प्रकार से नेपाल को अनेक क्षेत्रों में सहयोग प्रदान किया है, उससे दोनों देशों के बीच संबंध सकारात्मक दिशा में आगे बढ़े हैं। सीमा समेत अन्य विवादित मुद्दों पर समाधान की बात भी हो रही है। ये आप देखिए, भारत नेपाल के बीच हालिया सीमा विवाद नवंबर 2019 में भारत सरकार द्वारा एक नया राजनीतिक मानचित्र जारी करने के साथ शुरू हुआ था और नए मानचित्र की आवश्यकता भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद हुई थी। नेपाल ने एक नए मानचित्र पर आपत्ति जताते हुए तब आरोप लगाए थे कि काला पानी क्षेत्र काला पानी क्षेत्र में भारत के साथ उसकी पश्चिमी सीमा गलत तरीके से दर्शाई गई है। बिजली के क्षेत्र में हम लोग क्या करते हैं, सहयोग करते हैं, खासकर छपास का कीड़ा खरी खरी तंज कसा जाता है। अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था मजबूत करने की कवायद। एक बजट पूर्व संगोष्ठी में विचार रखते हुए प्रदेश के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव। स्वामी के स्वामी जी के सपने साकार करती साकार। देश की पर, परतंत्रता के कालखंड में स्वामी विवेकानंद ने भारतीय समाज में स्वाभिमान जगाने का कार्य व्यापक स्तर पर किया। वही देश के प्रधानमंत्री मोदी अपनी तमाम गतिविधियों के माध्यम से स्वामी जी के सपनों को साकार करने में जुटे हुए हैं। ये आप देखेंगे कि इनका जन्म 12 जनवरी अठारह को एक बालक का जन्म हुआ था इनका, ठीक है। इनका वास्तविक नाम आप देखें नरेंद्र दत्त, और जिसे परिवार के लोग नरेंद्र बुलाते थे। साल के अंत तक आ तक आ जाएगी made in India chip. Micron की फैक्ट्री से वर्ष 2024 में उत्पादन शुरू होने की संभावना है। भारत को ऑटो मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने का लक्ष्य गडकरी साहब करें। गिफ्ट सिटी की कंपनियों को सीधे सूचीबद्ध होने का मिलेगा मौका। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने संकेत दिए संकेत। सरकार गिफ्ट सिटी में फिनटेक लैब बनाने को लेकर ला रही है नई नीति। 2023 में गोल्ड ईटीएफ में निवेश छह गुना बढ़ा। गूगल ने कई टीमों से सैकड़ों कर्मचारियों को निकाला। माइक्रोसॉफ्ट बना दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी। टीसीएस का शुद्ध लाभ आप देखिए आठ दशमलव दो बढ़कर परसेंट बढ़कर ग्यारह हज़ार सात सौ पैंतीस करोड़ हो चुका है और इन्फोसिस का शुद्ध लाभ सात दशमलव तीन प्रतिशत घटा है। ग्रीन हाइड्रोजन के लिए नौ कंपनियों का चयन हुआ है देश में।
क्रिप्टो के प्रति नजरिए में बदलाव नहीं, दास कह रहे हैं आरबीआई साहब की गवर्नर। आरबीआई ने कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है। एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह चौदह दशमलव सत्तर लाख करोड़ का रहा। ये आपकी अंतर्राष्ट्रीय खबरें हैं। स्थायी शांति के लिए फलस्तीन राष्ट्र का गठन जरूरी है, ब्लिंकन कह रहे हैं। और आप देख रहे हैं इजराइल और हमास में चल रहा है ना युद्ध, तो वहीं की बात हो रही है। अमेरिका ने निखिल गुप्ता को सबूत देने से किया इनकार। और अमेरिका ने कहा कि न्यूयॉर्क की अदालत में पेश होने होने पर ही सबूत देंगे। आतंकी गुरपतवंत पन्नू की कथित असफल हत्या की साजिश में आरोपित है ना इन पर। मानवाधिकार उल्लंघन का सामना करना पड़ रहा है। भूकंप से कांपी धरती अफगानिस्तान की हिंदू कुश क्षेत्र में था केंद्र इसका भूमि का कांपना। शेख हसीना ने पांचवी बार प्रधानमंत्री की पद ली शपथ। ये मंत्रिमंडल में 25 मंत्री, 11 राज्य मंत्री शामिल हुए। बांग्लादेश की बात हो रही है। बांग्लादेश के पहले पीएम की बेटी ने भी, भी बनी मंत्री। भारत से पुलिस अधिकारियों की भर्ती पर विचार कर रहा है सिंगापुर। सिंगापुर के कानून और गृह मामलों के मंत्री शनमुगम ने संसद को दी जानकारी। कार्यालय कार्यबल में कमी, शारीरिक फिटनेस आदि की वजह से सामने आ रही चुनौतियां। डिजिटल सूरजमुखी ने बिखेरा सौंदर्य। जापान की राजधानी टोक्यो में ग्रांडे एक्सपीरियंस द्वारा इमर्सिव प्रदर्शनी। लाल सागर में व्यवधान से प्रभावित निर्यात को बचाने में जुटा भारत। अगले सप्ताह विभिन्न मंत्रालयों की रणनीतिक बैठक, वैकल्पिक देशों में निर्यात बढ़ाने की कोशिश हो रही है। हाउती विद्रोही कर रहे हैं ना लाल सागर में। यहाँ आप देखिए लाल सागर, ये भूमध्य सागर है। निसार सैटेलाइट पर साथ काम कर रहे हैं इसरो और नासा। पृथ्वी पर बर्फ की सूक्ष्म गतिविधियों पर रखेगा नजर। जनवरी 2024 में दक्षिण भारत में किया जाना है लॉन्च। दक्षिण भारत में इसरो हमारी अंतरिक्ष एजेंसी है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की बात हो रही है। और इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलोर कर्नाटक में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। नासा की स्थापना कब हुई थी, हम लोग बात करते रहते हैं, आप लोग सर्च करके बताइए, लेकिन नीचे हर हाल में लिखिए आप लोग। ये आप देखिए खेल की क्षेत्र की खबरें हैं, देख लिया करिएगा। सात्विक चिराग क्वार्टर फाइनल में श्रीकांत हारे। भारत के सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने मलेशिया ओपन सुपर 1000 बैडमिंटन टूर्नामेंट में गुरुवार को पुरुष डबल्स क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए। क्वालिफायर्स क्वालिफायर से ओलंपिक का टिकट कटाएंगे सापमैन। भारतीय महिला हॉकी टीम के मुख्य कोच यानेक सापमैन ने गुरुवार को स्वीकारा कि उनकी टीम ने हांगझू एशियाई खेलों के जरिए पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने का मौका गंवा दिया।
सोनी पर जारी रहेगा यूएफसी का प्रसारण, अल्टीमेटम फाइटिंग चैंपियनशिप का। अवनी दूसरे स्थान पर भारत की अवनी प्रशांत तीसरे दौर में लचर प्रदर्शन के बावजूद गुरुवार को Australian Masters of Amateur golf tournament में संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर बरकरार हैं। निशानेबाजी में रिदम ने भारत को दिलवाया सोलहवां ओलंपिक कोटा। पेरिस ओलंपिक में निशानेबाजी में भारत की ओर से सर्वाधिक खिलाड़ी पेश करेंगे चुनौती। गत ओलंपिक में थे पंद्रह निशानेबाज। ये अमन सहरावत ने जगरेब ओपन में स्वर्ण जीता। शुरुआती दो दौर में गत चैंपियन से भिड़ेंगी ईगा। चेन्नई क्वींस गन्स और गुजरात जायंट्स फाइनल में पहुंचे हैं। यहाँ भी आपको जनरल नॉलेज की जानकारी मिल जाती है, परीक्षा के पॉइंट भी से भी पॉइंट मिल जाते हैं, देख लिया करिएगा। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय बने ए आर रहमान। ये आप देखेंगे कि 2009 में आज ही के दिन संगीतकार A R Rahman golden globe award जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। अवार्ड उन्हें स्लम डॉग मिलीनियर फ़िल्म के लिए बेस्ट ओरिजिनल म्यूजिक स्कोर रचने के लिए दिया गया था। इस फ़िल्म का गाना जय हो बेहद चर्चित हुआ था, पूरी दुनिया में पस, पसंद किया गया था। मानव क्लोनिंग पर प्रतिबंध लगाने के लिए पेरिस में हुआ समझौता। उन्नीस सौ अंठानवे में आज ही दिन 19 यूरोपीय देशों ने फ्रांस में मानव क्लोनिंग पर प्रतिबंध को मंजूरी देते हुए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। तत्कालीन फ्रांसीसी राष्ट्रपति याक सिराक ने मानव क्लोनिंग पर प्रतिबंध लगाने का आह्वान किया था और ब्रिटेन और जर्मनी इस पर प्रतिबंध पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। आज भी युवाओं को प्रेरित करते हैं स्वामी विवेकानंद के विचार। महान दार्शनिक स्वामी विवेकानंद नरेंद्र नाथ दत्त का जन्म अठारह में आज ही के दिन कलकत्ता, कोलकाता में हुआ था। अठारह सौ चौरासी में तपस्वी जीवन शैली को अपना लिया। अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद में हिंदू धर्म के प्रवक्ता के रूप में दिया भाषण। उनका आज भाषण आज भी युवाओं का मार्गदर्शन करता है। उनके भाषणों भाषण ने पूरी दुनिया को मुग्ध कर दिया था। गरीब और संकटग्रस्त आबादी की सेवा करने के लिए वर्ष अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। चार जुलाई उन्नीस सौ दो को उनकी डेथ हो गई थी। डॉक्टरों ने खोजा पेट में पानी भरने का कारण। लखनऊ के संजय गांधी पीजीआई में हुआ शोध, आंत की सूजन कम कर दिलाएंगे लीवर खराबी से पीड़ित मरीजों को राहत। और लीवर में पानी भरने की रोकथाम के बाद ताज़े फल सब्जियों का अधिक सेवन करें, बस साफ पानी पिएं, ज़्यादा फैट और नमक वाली वस्तुओं को खाने से बचें, फास्ट फूड से परहेज करें, अपने शरीर के वजन नियंत्रित रखें, रोजाना कम से कम तीस मिनट व्यायाम करें, शराब और बियर से दूरी बनाए रखें। विज्ञानियों ने अवसाद से जुड़े 200 से अधिक जीनों की पहचान की हुई है। वाइल्ड आउट अबाउट बेबीज प्रदर्शनी लुप्त प्राय प्रजातियों वन्यजीव संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए गरज के लंदन गरज से लंदन के पैटरनोस्टर स्क्वायर में वर्ल्ड अबाउट बेबीज प्रदर्शन के अंतर्गत प्रदर्शित की गई गोरिल्ला की विशाल तस्वीर।
बानवे वर्षीय डॉन बनी सबसे उम्रदराज वाटर स्कीवर। ये वॉशिंगटन की बात है। जिस उम्र में ज़्यादातर लोग बिना सहारे चल भी नहीं पाते हैं, उस उम्र में अमेरिका की डॉन जैक बसेन ने दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला वाटर स्कीयर का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किया है। ये मूवियों से जुड़ी ही खबरें हैं, पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं, देखना हो तो देख सकते हैं। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर की कहानी खत्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो ज़रूर आप लोग बताइएगा। धन्यवाद।